Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your influence on your spouse. तो आपका INFLUENCE जो है आपके spouse पे किस तरीके का पड़ेगा, क्या चेंजेस उनकी पर्सनालिटी में आएंगे या क्या वो फील करेंगे आपके लिए। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one का होप से आप चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू आप हीलिंग से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। नंबर वन, अगर आपने होप को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आपका किस तरीके का INFLUENCE पड़ेगा। मैजिशियन, जेमिनाई की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है डेथ, स्कॉर्पियो एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ पेंटिकल्स और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ कप्स। कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स, अच्छे कार्ड्स आए हैं। कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है स्ट्रेंथ, लियो एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है हायरोफेंट, टॉरस लीब्रा की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ पेंटिकल्स और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए द मैजिशियन। मैजिशियन यहाँ पे दो दफे आया है। हैवी जेमिनाई की एनर्जी है। मर्करी जो है वो बर्थ चार्ट में होगा। मार्स एनर्जी भी मुझे यहाँ पे लग रही है और प्लूटो या यूरेनस भी होगा, ठीक है, क्योंकि आपके जो मतलब, अ, एक्स्ट्रा मैसेज है, आपका जो, अ, सोचने का तरीका है वो आउट ऑफ द बॉक्स है। जैसे मान लीजिए, अब कैसे कहूँ मैं, अ, आप थोड़ा पढ़ाई से रिलेटेड एग्जांपल है, पता नहीं किसी को पता है या नहीं पता, अगर आपने कभी फिजिक्स पढ़ी हो, ठीक है, तो उसमें जैसे मान लो कोई हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं या कोई न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं, तो उसमें ये होता है कि हम जो है वो मान लेते हैं कि ये जो है एक्स है या बी है, या मैथमेटिक्स में जैसे होता है कि लेट ए जो है वो एक्स है या बी है, तो एक एज्यूम करके जो है आप इक्वेशन को सॉल्व करते हो। वही चीज़ यहाँ पे है कि जो कैलकुलेटिव आप रिस्क लेना पसंद करते हो, यहाँ पे ऐसी एनर्जी है। तो वो जो यूरेनस वाली एनर्जी है या प्लूटो वाली एनर्जी है, वो यही चीज़ है कि आप आउट ऑफ द बॉक्स, सारे लोग जो हैं वो let A is equal to X होगा, ठीक है, बट आप जो है वो जेड लोगे, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है। शायद मैं समझा पा रही हूँ। अब जो, अ, साइंस साइड या मैथमेटिक्स के साइड का नहीं होगा उनको थोड़ा अजीब लगेगा, एग्जाम्पल ऑब्वियसली है, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ है कि आप आउट ऑफ द बॉक्स, जो मतलब सौ लोग जो है वो एक चीज़ को इसी तरीके से देखते हैं। जैसे कई बार आपने इंट्यूशन टेस्ट या वो आते हैं, जैसे, अ, जब आप जो ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने जाते हो या कलर ब्लाइंडनेस का जो है वो टेस्ट होता है कि उसमें जो है छुपा होता है कि ये अक्षर बी जैसे लिखा हुआ है तो उसके अंदर छुपा होता है, तो आप बी देख पा रहे हो, ठीक है, बाकी सारे भी लोग बी देख पा रहे हैं, लेकिन आप जो है उसको दूसरी तरीके से भी पढ़ लेते हो कि वो डी भी लग रहा है, बेशक बी है बट डी भी लग रहा है। कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी शायद आप समझ पा रहे हो कि जो मैं एग्जांपल देना चाह रही हूँ कि जो सौ लोग सोचते हैं एक चीज़ को एक ही तरीके से देखते हैं, आप उसको बिल्कुल अलग तरीके से देखते हो, तो आउट ऑफ द बॉक्स जो है वो आपकी थिंकिंग है। अब यहाँ पे INFLUENCE की हम बात कर रहे हैं कि आपके spouse पे आपका किस तरीके का INFLUENCE पड़ेगा।
पहली चीज़ तो ये है कि आपके spouse जो है वो ये महसूस कर पाएंगे कि अगर कुछ ख़राब हुआ है, जैसे होता है तो कुछ नेगेटिव हो गया या किसी की जॉब छूट गई या कुछ और हो गया, तो ज़्यादातर लोग परेशान होते हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप जो है हंसोगे या ऐसा कुछ है, बट आप ये कहोगे कि ये जो है एक फ़ेज़ है, नेक्स्ट फेज़ पे जाना है, तो ये भी अगर हुआ है तो कुछ अच्छा ही होगा। वो वाली थिंकिंग से जो है आपके spouse बहुत ज़्यादा INFLUENCE होंगे। और आप ये करके दिखाओगे अपनी लाइफ में कि अगर किसी ने, जैसे मान लीजिए कोई रिश्तेदार है या कोई एक्स वाई जेड है जिसने जो है आपको धोखा दे दिया या बिजनेस पार्टनरशिप थी और आपने जो है उसके साथ जो है बहुत अच्छा भी करने की कोशिश करी और सामने वाले ने धोखा देने की ठान ही रखी है, तो मान लीजिए आपको बीस हज़ार का नुकसान भी हो गया, मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो बीस हज़ार से ही आप निपट गए। आप ये नहीं कि आपको दो लाख या दो करोड़ का नुकसान हुआ आगे आने वाले समय में। तो इस तरीके का जो पॉजिटिव माइंडसेट है या सोचने का जो तरीका है, इस चीज़ को मैं समझाना चाह रही थी, वो जो है आपके spouse को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और INFLUENCE बहुत ज़्यादा करेगा कि ये अगर ऐसे कहती है या कहता है तो सच में ये चीज़ एग्जिस्ट करती है, वो चीज़ यहाँ पे आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे मैजिशियन है, सिक्स ऑफ कप्स है, किंग ऑफ कॉइन्स है, एस ऑफ कप्स है। INFLUENCE जो है वो ये रहेगा कि आपके जो spouse होंगे, जो भी जेंडर हो, उन्हें ये महसूस होगा। ज़्यादातर पहले उनका परसेप्शन ये था, जैसे कि अगर मेन है तो उन्हें लगता था कि जो है एक दूसरे के साथ इंटीमेट होना ही जो है वो एक्चुअली में love क्रिएशन है, बट ऐसा है नहीं और एक्चुअल लाइफ में भी है नहीं। जो भी थोड़े से भी मेच्योर है उनको समझ आती है ये बात, और जो इमेच्योर है या टीनेजर है या ऊट पटांग इन्फ्लुएंसर को देखते रहते हैं कि अजीब अजीब जो हरकतें होती हैं सोशल मीडिया पे, बाकी मैं कहना नहीं चाहूँगी, तो कुछ भी बोल दिया, कुछ भी उल्ट ऊट पटांग हरकतें कर रहे हो, उससे love नहीं आता। मैं love की यहाँ पे बात कर रही हूँ, यहाँ पे आपके हार्मोन सेटिस्फाई हो जाएंगे लेकिन आपको love नहीं मिलेगा, आपका मन अशांत रहेगा। उस चीज़ को वो समझ पाएंगे कि आपने ये क्या कहा और क्यों कहा, और एक्चुअली में वो जो डेप्थ है इनर पीस की, शांति की, मन जो है वो भागेगा नहीं। ये नहीं है कि एक्स वाई जेड सामने से लड़की निकली उसको देखने लगे, उसके बारे में सपने लेने लगे, फैंटेसी होने लगी। वो ये सब इमेच्योर लोग करते हैं ज़्यादातर केसेस में। आपको जो है आपका INFLUENCE इतना ज़्यादा रहेगा कि आपके spouse जो थोड़े बहुत ही इमेच्योरिटी थी वो भी जाएगी, जो वो नाइट वाली एनर्जी थी वो जो है हायरोफेंट में या किंग में जो है वो चेंज हो जाएगी। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है, आपका बहुत ज़्यादा INFLUENCE इस पर्सन पे रहेगा। आप उस इस पर्सन को जो है love करना सिखाओगे, एक्चुअल मीनिंग जो है वो फील कर पाएंगे। तभी एस ऑफ कप्स आया, किंग ऑफ कॉइन्स आया है कि ट्रेडिशनल marriage है लेकिन उसके बावजूद उसकी जड़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। जैसे आपने कभी देखा हो कोई बहुत पुराना पेड़ होगा, सौ साल का, तीन सौ साल का, चार सौ साल का, उसकी जड़ें भी बहुत मोटी मोटी होती है। उसका तना जो है, जो ट्रंक है, वो तो मोटा है ही, लेकिन वो भी है। तो उस एरिया से, उस जगह से, उस पेड़ को भी लगाव है और जो लोग आसपास उसके रहते हैं उनको भी लगाव होता है। ये उस तरीके का डेप्थ वाला लगाव हो रहेगा कि ये ये नहीं है कि आज दस साल हो गए, दस साल बाद जो है चीटिंग कर ली, फिर जो है किसी और के पास चले गए, फिर आज जो है वो दूसरी गर्लफ्रेंड बना ली, फिर ये कर लिया वो कर लिया। नहीं, एक सॉलिड तरीके का रिलेशनशिप होना, और सिर्फ रिलेशनशिप के लिए नहीं कह रही हूँ, घर का होना, रिलेशनशिप का होना, अपने सीक्रेट्स आप उसे बता पा रहे हो, वो आपको अपने सीक्रेट्स बता पा रहे हैं। चाहे पास्ट में कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रहा भी हो, लेकिन उसके भी जो है सीक्रेट्स आप एक दूसरे को बता पा रहे हो, तो एक खुशी है। ये नहीं कि ताना मार रहे हैं, पॉजेसिवनेस इतनी होगी छोड़ के चले गए, ये स्टुपिडिटी नहीं होगी। तो इस तरीके का INFLUENCE जो है आप अपने spouse को करोगे, जो भी उनका जेंडर हो, आप उनके लिए एक स्ट्रेंथ की तरीके से रहोगे, एक पिलर की तरीके से कि हाँ मैं लाइफ में हूँ तो सब कुछ ठीक होगा, ऐसा उनको होप रहेगी, ऐसी उनको उम्मीद रहेगी। वो जो है आपसे सीखेंगे कि किसी भी ऑप्शन को जो है किस तरीके से चुनना है। और ऐसा नहीं कि आपको नहीं आता या सब कुछ वही सिखा रहे हैं, आपको कभी कुछ आता ही नहीं है, ऐसा नहीं है। लेकिन आपके जो INFLUENCE रहेगा उनके ऊपर वो ये रहेगा कि ये मेरे लिए सही है, ये मेरे लिए सही नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, थोड़ा डिफिकल्ट एग्जाम्पल दे रही हूँ, अगर आप जो है जैसे दो लोग हों सामने, तो मैं एक इंसान को जो है ऑफर कर रही हूँ कि मैं आपको एक करोड़ देती हूँ, ठीक है, और सामने वाले को दूसरे को मैं ऑफर कर रही हूँ कि मैं आपको जो है दस लाख पर साल दूंगी और पाँच साल के लिए दूंगी। तो कुछ लोग जो है एक करोड़ पे भागेंगे और कुछ लोग जो है वो सेकंड ऑप्शन चूज करेंगे। तो आप ये समझा पाओगे कि आपने ये क्यों चूज किया, ठीक है। मैं यहाँ पे ये नहीं बताऊंगी कि <laughs> कौन सा ऑप्शन ठीक है, बट यहाँ पे ये चीज़ है कि आप उनको ये सिखा पाओगे कि इमीडिएट रिएक्शन नहीं करना है, लॉन्ग टर्म सोचना है, और लॉन्ग टर्म इस तरीके का सोचना है कि कुछ ना भी करा हो, सोते हुए भी जो है कमा पाए, या शांति रही। शांति रहना, मन में हमेशा इनर पीस रहे और जो है वो एक रिलैक्सेशन रहे, हर समय के टेंशन एंजाइटी ना हो, लाइफ आपके आपकी अपने आप बढ़ जाती है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे आ रही है। मुझे यहाँ पे ये भी फील हो रहा है कि आपका INFLUENCE इतना ज़्यादा रहेगा कि ये पर्सन जो है आपकी हेल्थ रूटीन को या ईटिंग हैबिट्स को भी फॉलो करेंगे। तो ऐसी एनर्जी आ रही है जिससे उनकी health, sleep, stress level, mental health सब कुछ जो है वो इम्प्रूव होगी। तो वो मैजिशियन की तरीके से आप, आप जो है आप ऑलरेडी पावरफुल मैनिफेस्टर हो, मैजिशियन हो, आप उनको भी इस तरीके से बना दोगे, क्योंकि आता उनके पास है, सारी क्वालिटीज़ भी है, लेकिन उसको मैनेज करना जो है वो आप अच्छे तरीके से सिखा दोगे, जिससे वो अपनी ज़िंदगी को खुशी से जी पाए। जो मैंने कहा कि स्ट्रेस ना हो, एनजाइटी ना हो, इस तरीके का बर्डन ना हो, लाइफ अच्छे से जी पाएँ वो, स्मूथली जी पाएँ वो और खुशी हो। और अगर कुछ पॉजिटिव नेगेटिव बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो भी रहा है तो उससे जो है डिजास्टर ना क्रिएट हो। तो कुछ इस तरीके का INFLUENCE जो है वो रहेगा। आज बड़ी अलग तरीके की reading थी और डेप्थ वाली reading है। यहाँ पे जो है ये पर्सन, जैसे मैंने कहा कि आपका INFLUENCE रहेगा कि आप उन्हें सच में प्यार करना सिखा पाओगे। जो मैंने पहले भी बोला है वही चीज़ मैं रिपीट कर रही हूँ। तो ये पर्सन समझ पाएंगे और वो अपने आप से भी सेल्फ love करना सीखेंगे। शुरुआत में जो है उन्हें ऐसा लगेगा कि उनको बाहर की वैलिडेशन चाहिए होगी कि एक्स वाई जेड ने मुझे अच्छा कहा तो मैं बहुत अच्छा लग रहा हूँ, एक्स वाई जेड ने जो है मुझे बुरा कह दिया या मैं अच्छा नहीं लग रहा तो परेशान हो गया, उसने तो मुझे ऐसे कहा। और ये चीज़ इम्पैक्ट करती है लोगों की मेंटल हेल्थ पे। तो आपको एक स्ट्रेंथफुल पर्सन वो बनाएंगे, ठीक है। ऐसी एनर्जी है कि आपका इतना INFLUENCE रहेगा उनके ऊपर कि आप एक, अ, उस पर्सन को स्ट्रेंथफुल बना पाओगे। सामने वाला कुछ भी कहे, अच्छा या बुरा, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, मैं अपने आप में खुश हूँ, मुझे जो करना है मैं वो करूँगा, ठीक है। और प्रेजेंटेबल लगना, बाकी सब चीज़ें जो है वो सेकेंडरी हो जाएंगी, ठीक है। अच्छा लग रहा हूँ बहुत अच्छी बात है, नहीं भी लग रहा तो भी कोई ज़्यादा फर्क मुझे नहीं पड़ रहा, मैं अपने आप में संतुष्ट हूँ। तो वो जो संतुष्टि है, जो इनर पीस मैं कह रही हूँ, और जो शायद आप समझ पा रहे होगे जिस तरीके की डेप्थ इस reading में आ रही है वो चीज़ मैं बता रही हूँ, वो चीज़ यहाँ पे एग्जिस्ट करेगी और ये चीज़ तरीके का INFLUENCE जो है वो रहेगा। और ये पर्सन जो है, जो आपके spouse होंगे, वो आपके आने के बाद जो है बहुत ज़्यादा सक्सेस को जो है वो देखेंगे अपनी लाइफ में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट कार्ड है moderation. Is there something you know you should not be eating? Try to eat mindfully and healthy, although the fairy say a little bit of what you fancy is fine. यहाँ पे यही चीज़ है कि मॉडरेशन आ जाएगी, जो मैंने कहा ईटिंग हैबिट्स हो गई या हेल्दी, अ, जो, अ, कह सकते हैं रूटीन हो गई, उसमें जो है मॉडरेशन आ जाएगी कि ये पर्सन समझ पाएंगे ये मेरे लिए सही है, ये मेरे लिए सही नहीं है, और कभी मन किया तो टिक्की पकौड़ी खा भी ली तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए the hope. Hope is always there if we can't see it. आपके spouse आप में होप देखेंगे। Optimistic expectations can help change a negative situation into a positive one. तो यहाँ पे जो है वो चीज़ है, इस पर्सन को जो आप इतना INFLUENCE रहेगा कि उनकी जो ड्रेसिंग सेंस तक है वो जो है काफ़ी एनहांस होगी। मैं ये नहीं कह रही बुरी थी, बट एनहांस होगी। इस चीज़ के साथ ये वाला जो है वो सूट अच्छा लगता है, या इस चीज़ के साथ ये वाली एक्सेसरी अच्छी लगती है, ये वाली घड़ी अच्छी लगती है, ये वाले शूज़ अच्छे लगते हैं। तो इस तरीके से जो है आएगा। तो आप एक उनकी लाइफ में एक रेनबो की तरीके से, एक न्यू होप की तरीके से, न्यू बिगनिंग की तरीके से आओगे, जिसका वो उन्हें बिल्कुल भी मतलब शुरुआत में एक्सपेक्टेशन नहीं होगी, लेकिन धीरे धीरे जो है वो आपके साथ पूरी तरीके से इवॉल्व हो जाएंगे। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है और इस लेवल का जो है INFLUENCE आपका उनके ऊपर रहेगा। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स आपके लिए।
यहाँ पे अबंडेंस आपके लिए आएगी, ट्री ऑफ लाइफ आया है, ये चीज़ें। चिल्ड्रन यहाँ पे रहेंगे, घूमना फिरना होगा। यहाँ पे जो है रैबिट भी आया है, तो इंटीमेसी जो है वो अच्छी रहेगी। कैरियर में भी जो काफ़ी कुछ अच्छा कर पाओगे और पीस रहेगी। और शांत सोशल मीडिया वाला आ, कैमरा भी है यहाँ पे, तो आप लोग जो है एक पावर कपल की तरीके से देखे जाओगे। और हर समय जो है, जैसे कुछ लोग कर रहे हैं कि हर समय जो है वो सोशल मीडिया को दिखा रहे हैं कि देखो मेरे में कितना प्यार है। आप ऐसा नहीं करोगे, मुझमें इतना प्यार है, मुझे दिखाना होगा मैं दिखाऊंगा, नहीं दिखाना होगा नहीं दिखाऊंगा, मैं किसी के अंडर नहीं चलने वाला। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है। चलिए देखते हैं कुछ सॉन्ग आपके लिए। तुम ही आना मरजावा मूवी का है। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए वे कमलिया प्रीतम ने गाया है या कंपोज किया होगा, देख लेना। कोई गाना है तो उस तरीके का गाना जो है आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने हीलिंग को चूज़ किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके के knight of swords, okay, Libra एक और जेमिनी की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट, कैंसर की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून, नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ कप्स। कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स, अच्छे कार्ड्स आए हैं। नेक्स्ट आ रहा है king of pentacles, Taurus energy है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे eight of pentacles, Virgo energy है। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ सॉर्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। ओके, चाहे मेल हो चाहे फीमेल, अपने जेंडर से रेजोनेट करना। यहाँ पे जो है आपका INFLUENCE आपके spouse पे जो है वो इस तरीके का रहेगा कि जो उनको एनजाइटी फील होती थी कोई काम ना होने की, या फिर जो है कभी-कभी नेगेटिव चीज़ें हो जाती है, या बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, जैसे मान लीजिए आप ड्राइव कर रहे हैं, ठीक है, और आप सीधे जा रहे हैं और एकदम से कोई जो है गाड़ी आ गई या एकदम से जो है वो बाइक आ गई, बेशक भगवान ना करे किसी का एक्सीडेंट हो, बट आप ब्रेक लगाओगे, ये एक अनयूजुअल सिचुएशन है जो आप कंट्रोल नहीं कर सकते। उस तरीके की अनयूजुअल या अननोन जो सिचुएशन है उसमें किस तरीके से टैकल करना है, क्योंकि ये पर्सन जो है वो काफ़ी सेंसिटिव होंगे, जल्दी परेशान होते होंगे, तो उस चीज़ को टैकल करना आप सिखाओगे कि इतनी एनजाइटी या इतना स्ट्रेस नहीं लेना है, ओवर थिंक नहीं करना है, पेशेंस रखनी है, उस सिचुएशन में पैनिक नहीं करना है और आगे बढ़ना है। तो वो चीज़ जो है वो आप सिखाओगे। यहाँ पे ये चीज़ है, ये जो है उनके अंदर एक बदलाव आएगा आपकी ज़िंदगी में आने से, कि ऐसी एनर्जी है कि उनमें पेशेंस जो है वो आएगी। पहले जो है वो पेशेंस नहीं रखते थे या फिर स्ट्रेसफुल बहुत ज़्यादा होते थे, एनजाइटी बहुत ज़्यादा रहती थी और हर समय जो है ओवर थिंक करते थे, ये नहीं ये, ये नहीं ये। जैसे मान लीजिए कुछ होता भी है, जैसे सिर्फ एक एग्जांपल दे रही हूँ, जैसे मान लीजिए आप शाम को ऑफिस से घर आ रहे हैं, जो भी टाइम हो, आठ बजे नौ बजे जैसे भी हो, ठीक है, तो हो सकता है ट्रैफिक ज़्यादा मिल गया हो तो दस पंद्रह मिनट आधा घंटा तो ऐसे ही निकल जाता है ट्रैफिक में, और ये एक नॉर्मल चीज़ है। अगर आप बहुत ज़्यादा इस तरीके के एरिया में रहते हो कि घंटा घंटा दो दो घंटा, जैसे मुंबई के में जो है वो बहुत ज़्यादा दो घंटे लग जाते हैं ट्रैफिक में फंसे फंसे, तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पे। तो ये चीज़ एनजाइटी, ये पर्सन ऐसे सोचते होंगे कि हाय पता नहीं एक्सीडेंट हो गया, हाय पता नहीं क्या हो गया, तो वो जो थोड़ा सा पैनिक मोड है ना वो आप कम करोगे। इस पर्सन जो से जो है INFLUENCE यही रहेगा आपका, INFLUENCE जो है वो इनके ऊपर ये रहेगा कि वो सिचुएशन को उस समय के लिए, जो भी सिचुएशन आती है पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, उससे भागना नहीं है, उसमें एनजाइटी या पैनिक नहीं फील करना है, उसका सामना करना है, आप ये सिखाओगे, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है चेरियट है, व्हील ऑफ फॉर्चून है, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, सेवन ऑफ कप्स है। अलग अलग अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं लाइफ में, क्या चूज करना चाहिए क्या नहीं चूज करना चाहिए, उसके पॉजिटिव्स क्या हैं उसके नेगेटिव्स क्या है। ऐसा नहीं है कि उनको नहीं आता है, वो दूध पीते बच्चे हैं, ऐसा भी नहीं है, लेकिन समझ आता है कि या मेरे लिए ये सही रहेगा, मेरी सिचुएशन के हिसाब से मुझे ये चाहिए और ये चीज़ मेरे लिए सही रहेगी। तो इससे जो है उनके कैरियर में बहुत ग्रोथ होगी। जैसे चैरियट का कार्ड भी जो है वो यही चीज़ है कि शैडो वर्क करना, अपने जो मन को जो है वो थामना है, एकदम से परेशान नहीं होना है। कोई बॉस जैसे कुछ हो गया या जैसे मान लीजिए भगवान ना करे किसी की डेथ हो गई, तो आप एकदम से अगर सब कुछ छोड़ दोगे या एकदम से परेशान होने लग जाओगे ना, तो फिर आप वहाँ पे खुद बेहोश हो जाओगे, दूसरे को तो क्या ही संभालोगे, आप खुद बेहोश हो जाओगे। तो उस तरीके का जो एक थोड़ी स्ट्रेंथफुल जो पर्सनालिटी होती है वो जो है यहाँ पे ये पर्सन आपको बनाएंगे। एक वॉरियर वाली एनर्जी है, जैसे ट्रेनिंग होती है वॉरियर की या जैसे आर्मी वालों की या किसी भी इंसान की, जैसे आप गाड़ी ड्राइव करना सीख रहे हो तो आपको समझाया जाता है कि क्लच को धीरे धीरे छोड़ना है और धीरे धीरे एक्सेलरेटर दो जहाँ पे भीड़ हो, एकदम से नहीं। अगर रफ तरीके से चलाओगे तो जर्क करेगी गाड़ी या रुक जाएगी। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि आपको वो जो है थोड़ा सा गाइडेंस जो है आप उनको दोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून है, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है। इससे जो है उनकी डेस्टिनी में चेंज आएगा, उनके मन में जो है शांति आएगी और काफ़ी हद तक वो जो कॉन्फिडेंस जो लूज़ कर देते हैं एकदम से या पैनिक हो जाते हैं, उसमें जो है बदलाव आएगा, कॉन्फिडेंट रह पाएंगे। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है वही चीज़ है कि कॉन्फिडेंस से जो है वो बहुत सारी अचीवमेंट्स क्रिएट करेंगे, या प्रॉपर्टी हो गई, बैंक बैलेंस हो गया, जो अगर जॉब करते हैं तो उसमें पोस्ट हो गई, या बिजनेस है तो उसमें जो है उनको एक रिस्क भी लेना आएगा। वो बहुत ज़्यादा ओवर टेंशन करके या ओवर थिंकिंग करके जो है वो चीज़ों को ख़राब नहीं करेंगे या अपनी हेल्थ को ख़राब नहीं करेंगे। तो ये चीज़ का INFLUENCE जो है आपका रहेगा। आप दोनों के बीच में बहुत अच्छी बॉन्डिंग रहेगी, अनकंडीशनल love रहेगा और आप दोनों ही एक दूसरे को केयर जो है वो अपने अपने love language के हिसाब से करोगे। एक इंसान जैसे आप हो, आपका ये होगा कि तुम्हारी तरक्की में मेरी तरक्की है, ऐसा चीज़ है, और उनको जो है गिफ्ट देना पसंद होगा या आपसे जो है बहुत ज़्यादा कडलिंग करना या किस करने की इच्छा होगी, तो वो चीज़ भी यहाँ पे है। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ पेंटिकल्स है, एट ऑफ पेंटिकल्स है। तो यही चीज़ है कि एक मेटिकुलस, जैसे ये एट ऑफ पेंटिकल्स में जो है वो डायग्राम भी बना हुआ है, मतलब रिप्रेजेंटेशन है कि वो इंसान इतना डिटर्मिनेशन से लगा हुआ है कि मुझे इसको इस तरीके से एक्सेल करना है। तो वही वाली एनर्जी है यहाँ पे, एक्सीलेंस वाली एनर्जी है कि ऐसा आपका INFLUENCE उन पे रहेगा और वो बहुत ज़्यादा इससे ग्रोथ करेंगे, खासकर वेल्थ में, कैरियर में, और उनका मन जो है वो शांत हो जाएगा। बहुत ज़्यादा ऐसी फीलिंग आ रही है मुझे कि वो आपको अपना पिलर तो मानेंगे, लेकिन अगर कुछ ऊपर नीचे होता है तो सबसे पहले वो आपको याद करेंगे। तो आप एक उनके लिए एक सपोर्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा रहोगे। और ऐसा नहीं है कि आपको वो सपोर्ट नहीं करेंगे, हर इंसान का अलग-अलग नेचर होता है, तो वो उस तरीके से सपोर्ट करेंगे। एक इमोशनल सपोर्ट वो यहाँ पे ज़्यादा रहेगा। अगर वो मेल भी हैं और मैस्कुलिन फिगर हैं तो भी जो है उनको नर्चरिंग करने की एक फेमिनिटी उनमें होगी कि नर्चरिंग वाली जो एनर्जी उनमें ज़्यादा होगी। आप फीमेल होके भी आप मैस्कुलिन एनर्जी या जिम्मा लेना, या जैसे कहा, कहा जाता है ना कि जिम्मेदारी लेना, लीडरशिप क्वालिटी, वो जो है आप में ज़्यादा होगी। तो धीरे धीरे जो है आपसे वो INFLUENCE होके अपने आप को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करेंगे। यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स वही चीज़ है कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है, चूज़ क्या करना है वो अपने हिसाब से मुझे देखना है। या फिर जैसे होता है कि कहावत होती है कि don't put all eggs in a one basket, तो यहाँ पे यही चीज़ है कि सारे अंडे जो है वो एक ही बास्केट में नहीं रखने चाहिए, अलग-अलग रखने चाहिए, जिससे जो है आपको अगर मान लो वो कुछ नुकसान भी हुआ, खासकर ये जो है इकोनॉमिक्स में या मनी से रिलेटेड चीज़ों को में बोला जाता है, तो आप जो है समझ पाओ कि नुकसान हुआ तो दो अंडों का नुकसान हुआ, सभी अंडों का नुकसान नहीं हुआ। तो ऐसी एनर्जी है और इससे जो है वो सीख पाएंगे। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। पहला आ रहा है healing. Now is a time for you to give to receive healing. Everyone has a natural ability to heal others and yes, even you. और नेक्स्ट आ रहा है मैजिकल ब्लेसिंग। आपको एक ब्लेसिंग की तरीके से देखेंगे। Whatever you are going through, you are being assisted by magical fairy blessings. The fairy say you can bless other bless too. तो यहाँ पे ब्लेसिंग की तरीके से आप अपनी, उनकी लाइफ में आओगे। यहाँ पे ट्विन जो है वो बच्चे भी होंगे और हीलिंग होएगी, इंट्यूशन जो है ऐसी रहेगी आपकी और उनकी कि आप दोनों की जो है अच्छी बॉन्डिंग रहेगी। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे कैरियर जो है वो अच्छा रहेगा, हीलिंग यहाँ पे आ रही है और चिल्ड्रन आएंगे और बच्चे जो है खासकर गर्ल चाइल्ड यहाँ पे होने के ज़्यादा चांसेस हैं। चलिए देखते हैं कुछ सॉन्ग आपके लिए। ए मेरे हमसफ़र कयामत से कयामत तक का, और नेक्स्ट आ रहा है कहीं तो होगी जाने तू या जाने ना मूवी का। तो इस तरीके के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो pile नंबर 2 ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.